Hello everyone, welcome back to Richa's Manor.
Friends, कई बार हमारे घर में समोसे बच जाते हैं, चाहे तो वो बाज़ार से लाए हुए हों या फिर हमने घर में ही बनाए हुए हों। तो आप देख सकते हो कि मैंने कल रात में समोसे बनाए थे और इनको मैंने फ्रिज में रख दिया था और ये फ्रिज में रखने के बाद काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट से हो जाते हैं। और अगर हम इनको माइक्रोवेव में गर्म करते हैं माइक्रोवेव मोड पर, तो इनका जो ऊपर का कवर होता है ये अजीब सा, जो मतलब बहुत ही ज़्यादा अजीब सा हो जाता है, एकदम चूई टाइप का, जो खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो आज मैं आपको सही तरीका बताने जा रही हूँ कि जब भी आप माइक्रोवेव में समोसों को दोबारा गर्म करें तो हमें किस तरीके से इनको गर्म करना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है लोअर रैक, जो कि हमें ग्रिल मोड पर लगता है, और हम इसको ग्रिल मोड पर ही गर्म करेंगे क्योंकि माइक्रोवेव मोड पर गर्म करने से इसका जो टेक्सचर है वो थोड़ा सा चेंज हो जाता है। तो यहाँ पर मेरे पास छः समोसे बचे हैं और ये छोटे साइज़ के हैं, तो मैं इनके हिसाब से टाइम को सेट करूँगी। बट अगर आपके पास समोसे ज़्यादा क्वांटिटी में हैं और थोड़े बड़े साइज़ के हैं तो आप टाइम आप उस हिसाब से बढ़ा सकते हो। तो मैंने लोअर रैक के ऊपर रखकर इसको माइक्रोवेव के अंदर रख दिया है और अब हम ग्रिल मोड सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ पर मैं चार मिनट का टाइमर सेट कर रही हूँ। याद रहे, कभी भी हम हाई रैक का यूज़ नहीं करेंगे वरना समोसे जल सकते हैं। और जैसे ही आपको बज़र सुनाई दे, आप इसको जो है पलट दीजिए। अभी तो मैं यूं ही पलट रही हूँ, लेकिन अगर आपको टच करने में दिक्कत हो, गर्म हो जाते हैं, तो आप कोई अपना जो है हैंड ग्लव्स इसका पहन कर ही इनको इनको टर्न कीजिए। इसके बाद हम फिर से ग्रिल मोड सेलेक्ट करेंगे और चार मिनट का टाइमर सेट करके इसको चला देंगे। जैसे कि मैंने पहले ही कहा, अगर आपके पास बड़े साइज़ में या ज़्यादा समोसे बचे हैं तो आप इसमें पाँच से छः मिनट या सात मिनट तक का मैक्सिमम टाइम सेट कर सकते हो। तो समोसे हमारे जो है चार मिनट दोनों साइड से ग्रिल हो चुके हैं और मैं एक से दो मिनट इसको ऐसे ही छोड़ दूंगी और उसके बाद मैं इनको बाहर निकालूंगी जिससे कि ये थोड़े से क्रिस्पी हो जाए। अब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि जैसे तले हुए ताज़े समोसे होते हैं क्रिस्पी वैसे ही ये हो जाते हैं, बट हाँ, जो नॉर्मली हम माइक्रोवेव में गर्म करके इनको थोड़ा सा इनका टेक्सचर बिगाड़ देते हैं, उससे ये बेटर रहते हैं जब हम इनको ग्रिल मोड पर गर्म करते हैं। तो अभी मैं इसको तोड़कर भी आपको दिखाती हूँ कि ये कितने अच्छे तरीके से गर्म हो चुका है और अच्छा खासा जो है अंदर तक आलू भी ये गर्म हो जाता है इतनी देर में। तो आपके पास भी अगर समोसे घर में बचे हुए हैं तो आप इस तरीके से इनको माइक्रोवेव में गर्म कर सकते हो।
वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इसको शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। मेरे चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और ऑल नोटिफिकेशन को सेलेक्ट कर लीजिएगा। Thank you so much for watching.